आरक्षन ही नहीं रहेगा थम पढ़े लिकर के क्या करेंगे नौपडी करके क्या करेंगे रुपिया कमा कर क्या करेंगे और इसलिए जबाई को आरक्षन की सक्त जरूरात है और बाकी सारी चीजे ठीक लग रही है वह दुआ करने लग गया बाद में भाग के गया है वैसे तो यह किसी ऊपर लिखा गटर शरीफ गटर शरीफ गटर शरीफ तो रॉम्रा मेरे पहरा है वहनु कि हल चल मजा माइक बाफिट साब सबका सवागत है अपने चैनल से फ्रॉन पेट्रियोट में और मैं आपका बाई दूर के इसलिए कर आ चुका हूँ एक और नहीं वीडियो आज की अपनी इस वीडियो को ध्यान से पूरा आवस देखिएगा मैं दिक्तर वीडियो में ये बात नहीं बोलता हूँ वट अगर आपने आज इस वीडियो को पूरा देख लिया आपका सर चकरा जाएगा आप माता पकड़ कर बैठ जाएंगे और यह सूचने पर विवस हो जाएं कि यह आप आज भी हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे तो आपका देश आपका धर्म आपका पविस्ट सुरक्षित नहीं रहने वाला दो जिन से टीवी पे आप देख रहे हो तबना देश की जंता सेख हसीना की गलत नीचियों की वज़ा से कल प्रजान मंत्री आवास में खुच गई राजपती भवन में खुच गई याद रखना नरेजम होती जी एक दिन एक जट्टा जित्ते सबक पर हिलो रहे ले रहे एक दिन तुमारी गलत चीचियों से तुमारे प्रजान मंत्री निवास पे बुल जाएगी कप्चा कर लेगी यह कॉंग्रेस का नेता और पूरुमंत्री सज्जन सिंग वर्मा जिसने यह विवादत ब्यान दिया है असल में हमाई देश में समस्या है कि हमाई देश का जो ताना साय वह बहुत ही जादा कम जोर है इसलिए इस सब ऐसे खुलकर बहुगते रहते हैं इसके लॉजिक के अ सब्सक्राइब कर रहे थे हाँ वो अलग बात है कि नाम मत काई स्टूडेंट प्रोटेस्ट था चात्रों के प्रोटेस्ट के नाम पर गुंडे माफिया और एक मजवी वीडी ती जो की सेख हसीना सरकार अमेरिका की गुलामी से इंकार कर रही थी और उनके भारस सरकार से अच्छे संबन्द थे और फिर इस मजवी वीडी में स्टूडेंट प्रोटेस्ट के नाम पर हिंदू के साथ अत्याचार करना स्टार्ट कर दिया और फिर उसके बाद बंगला देश के राष्ट पिता कहे जाने वाले सेक मजवीर रह्मान की मूर्ति को गुल्डोजर से त के अपने देश की अधममा प्रस के लिए टबिए मांगला दने मुझीवर रहतीं ही होती एक मुझीवर रहमान के अपना बहुत ही बड़ा योगदान दिया तहुता और यई आप लोग समझ कहोंगे की स्या रखते हैं saud और साया सज्जन सिंग भूल गया है कि वो भले ही कॉंग्रेसियों बट उससे पहले वह हैं तो एक हिंदू ही वो उनके लिए काफिर ही कहलाएंगे और यह जो बंगला देश जैसी इस्तिती भारत देश में चाहा रहे हैं अगर ऐसी इस्तिती पैदा हो जाती तब यह भीड क कुसे कि इनकी बेहन बेटियों को छोड़ देगी क्या वो वीड इनके घरों में कबजा नहीं करेगी फिर यही सज्जन सिंग मोधी जी से प्रोटेक्शन मांगते हुए नजर आएंगे और यही आज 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 आप पॉलिटिक्स में थोड़ा बहुत इंट्रेस्ट रखते इस नरेटिब का यूज किया जा रहा है और इसकी सुरुवात होती हमाय देश भारत से 2024 के चुनावों के ठीक पहले से मोधी जी के एगंस वा बीजेपी के एगंस ताना सा नाम का एक सब्द गड़ा जाता है लगातार बड़े बड़े चाटूगार इंफ्रेंसर्स से पत् पिर चाहें वो यह सब लिखते हुए मोधी को गालियां ही क्यों ना दे रहा हो चाहें वो अपरादी ही क्यों ना हो उसके बास सेम एही टेकनिक एही नरेटिब एही टुलकिट बंगला देसके खिलाप भी यूज की जाते हैं उसे एक हसीना को भी ताना सा बताया जाने लगे हुए हैं और हमारे देस में राहुल गांदी जाजी कटपुतिनिया इनके सारों पर नाचने के लिए तयार रहती हैं असा करता हूँ आपको साया समझा गया होगा कि कैसे आज हमारे देस में नरेटिब का खेल खेला जा रहा है और आगे भी खेला जाएगा हाँ वो लग बात है कि इन देस व्रोधी थाकतों का जो नरेटिब था जो प्रोपगंडा था वो हमारे देस में सफल नहीं हो पाया बड़ उसके वापजूद भी इन्होंने मोदी का बीजेपी सरकार का देस प्रेमी सरकार का नुकसान अच्छा कासा कर दिया और जब इनका इनका इस इक भारत नियसम पूरी तरह सी शफल नहीं हो पाया उसके बाद यों मैदान में एक और नहीं टूलकिट के साथ उतर चुके हैं अगर कोई एक विक्ति बियान देता है वीडियो बनाता है पोस्ट करता अब वो नहीं कर रहा है वो कोई टूलकिट का हिस्सा नहीं है देखा होगा जब बॉलीवुड का बड़े से बड़ा स्टार वा छोटे से छोटा एक प्रिद्धी स्टार भी आलाइस और रफा को लेकर ट्वीट कर रहा था पोस्ट कर रहा था इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगा रहा था एक साथ अचानक से यह सब सुबर सोकर उठते हैं और इजराइल तो रफाएं बच्चों पर अत्या चार कर रहा हमें तो इसके खिलाप आवाज उठानी चाहिए और यहां पर मजी की बात यह है कि इन सब को एक साथ हियाद आता है कि इस ब्रोधी एक और नरेटिव से अट करने के लिए क्योंकि यह वही लोग थे जब संद वेने नज़र नहीं आया आल आई जॉन संदेश खाली क्योंकि वो इनकी टूल किट का हस्ता नहीं है वो इनके नर्याटिव का हस्ता नहीं इनके पैसे नहीं मिलते हैं आप लोगों ने यहां तक वीडियो देखी उसके लिए धन्यबाद क्या आप बता सकते हैं कि इस समय हमा वाला यानि की ग्रहय युद्ध और यह सिर्फ बयान बाजी नहीं इसमयाम जन्ता को भटकाने के लिए और ग्रहय युद्ध करने के लिए उकसाने के लिए किया जा रहा है और सच्छन सिंग तो इस टूल किट का बस एक प्यादा मात्राव आप लोग राकिस टिकाइद को आपने की राकिस टिकाइद को अचानक से ही इस समय पर यह आद क्यों आया कि 25 लाग टेक्टर उस दिन लाल के लिए की जगए पर अगर पारली अमेंट की तरफ कर दिया हो तो केस उसी दिन ने पटे जाता क्योंकि अब ग्रहय युद्ध वाली टूल के टेक्टिव हो चु मोधी जी का नाम ले करके इस सुनो मोधी जी याद रखो बंगाल में आग लगाते हो अगर तो असम भी नहीं रुकेगा नौर्थीस नहीं रुकेगा उत्तर प्रदेश नहीं रुकेगा बिहार नहीं रुकेगा जारकर नहीं रुकेगा उडिशा नहीं रुकेगा दिल्ली भी नहीं रुकेगी मतलब अगर आप बंगाल में आग लगाओगे तो सब जगे आग लगेगी सब कुछ जलेगा सिटिंग चीफ मिनिस्टर ऐसी बातें कह रही है राजनीती अपनी जगे होती है लेकिन आग लगा देना आग लग जाएगी दिल्ली में आग लग जाएगी सब राजियों में लग जाएगी बंगाल नहीं जल रहा था और जब बंगाल का सच ममता बनरेजी सरकार की नाकामी देश में खुलकर सामने आने लगी तब मोदी जला रहा है यानि कि यह दिकुल मिलाकर इनकी राज में इतनी बड़ी घटना भी हो जाती है तो लुकसान थी पूर्ण प्रोटेस्ट भी ना जेगी बिहार वा उत्तर प्रदेश भी नहीं बचने वाले और यह सब मेरे नहीं ममता बनरेजी के हैं उस महिला के हैं जो मुकमंत्री जैसे पद पर बैठी हुई है कि जो हालात बंगला देश के हैं भाई हालात हम भारत में भी पैदा कर देंगे घर हमारी कुर्षी को जर जहां हो रहा है है कि जो बढगला देश में हो रहा है वह हिंदुस्तान में हो रहा है तो इसे सियासत का सबसे निमनस्तर नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे बिल्कुल देखिए ऐसा बयान और खासकर कॉंग्रेस का वो नेता जो विदेश मंतरी रह चुका है इस वेक्तिकु जो कि कॉंग्रेस का एक बड़ा नेता इसे हमाये देस ने क्या कुछ नहीं दिया इसे विदेश मंतरी तक बनाया उसके बाब जुद भी आज ये देस धरोई देस में गरह युद चाहां रहे हैं अब सायद आप लोग आसानी समझ चूके होंगे कि हमाये देस को घरह युद में धकेलने के लिए कॉंग्रेस किस किस तरह के सड़यंतर रच रही है और मैंने इस वीडियो में डेटेल में बताया है कि कॉंग्रेस कैसे कसमीर के जरी हमाये देस को बरबात करने की साजे सरच रही है इस वीडियो में मैंने बताया है कि जेके एंसी जम्मू कस्मी नेस्नल कॉन्फरेंस जोगी फारुग अब्दुल्ला की पार्टी जिसका कॉंग्रेस के साथ गडवंदन हो रखा है वो पार्टी कैसे अपने मैनिफेस्टो के जड़िया आतंग बात के लिए और पाकिस्तान के लिए भारत में घुसने के लिए आराम से रास्ते खोल रही है तो कॉंगरेस ने इस देश ब्रोधी मैनिफेस्टों का रस्ती बर भी ब्रोध नहीं किया है। कॉंगरेस ने इसे मौन समर्थन दे दिया ये बात खुद अमर उद्धुला ने बताई है। बाकी का ये सब तो कुछ भी नहीं कॉंगरेस सबसे भी चार केदम आगे निकल गई है। सुनिये कॉंगरेस के एक नहता सागीर साइद खान कोॉ Breaking development coming in this time. A shocking video of Congress leader Haji Saghir Saeed Khan has emerged in which he is allegedly promising 1 crore rupees reward for terrorists killed by forces in Kashmir. He says that if Congress comes to power, then Congress will release all those arrested in cases of terrorism. Look at the bizarre promises. जो हमारे निर्दोष लोग यहां मारे गए हैं उन सब को अगर हमारी कानेश की सरकार आती है एक एक करोड़ रुपया मुहावजा और उनके खरके आपनी को डॉपनी बी जाएगी। एक तरफ BJP है जो वीर गती हो प्रप्त हमारे जवान की बेटी को टिकेट दे रही है चुनाफ लडवा रही है वहीं दूसरी तरफ Congress है जो कि आतंग बादियों के परवारों को एक करोड रुपय देने की खुले हाम बात कर रही है बागी का आप ही तैकरने की देस किसके हा किया जा रहा है इधर Congress के दौरा पूरे देस में सौफ तरीके से ग्रहे एद्युका माहल बनाया जा रहा है उदर कस्मीर में चुना जीतने के बाद आतंग बादियों को रहा किया जाएगा उनकी funding स्टार्ट की जाएगी Congress के सथा में आते ही लोसी पर पाकिस्तान से वापा इस वीडियो में मैंने जो ही बोला है वो खुद JKNC के मैंनी फैस्टों में लिखा हुआ है और मैंने वो सभी वीडियो क्लिप्स आपको दिखाई है कुछ भी अपनी तरफ से मनगरंत नहीं बोला है बस सचका है आप सब को दिखाने की एक चोटी सी कोसिस की है और बाकिक अपनी इस वीडियो को लाइक और कमेंट अबस कीजिएगा ताकि अपनी इस वीडियो की रीच बनी रहा है जादा जादा लोगों तक ये वीडियो पहुँच पा है और अपनी इस वीडियो के साथ ये कहकर साज अबस कीजिएगा कि वो इस वीडियो को पूरा अबस देख